नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel online panchayat में। दोस्तों, आप सभी को पता ही है मेरे YouTube channel online panchayat है और दोस्तों आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो और प्रत्येक नए अपडेट की जानकारी प्राप्त होती रहे। दोस्तों आज हम देखने जा रहे हैं NREGA dot N I C dot in मतलब MGNAREGA पोर्टल पर हम किस तरह से हमारा जॉब कार्ड देख सकें। ठीक है, यदि आपके पास दोस्तों आप आ, आपको लग रहा है कि आपका जॉब कार्ड खो गया है या फिर आ, आपका जॉब कार्ड एक्टिव नहीं है या आपको लग रहा है कि आपको आपका नया जॉब कार्ड बनाना है, तो दोस्तों आप ये वीडियो जरूर देख लीजिए, क्योंकि इसमें यह है कि दोस्तों जब जॉब कार्ड सबसे शुरू में जब स्टार्टिंग हुए तो लगभग पूरी जैसे गांव की जनसंख्या तो लगभग सभी लोगों के जॉब कार्ड बन गए थे हर परिवार के, तो उसको किस तरह चेक कर सकते हैं। हो सकता है अभी एक्टिव नहीं हो, लेकिन आप इस प्रोसेस से आपका जॉब कार्ड नंबर देख सकते हैं और उसको एक्टिव कराकर काम की मांग भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए हम MGNAREGA पोर्टल हमने ऊपर कर लिया है, NREGA dot N I C dot in type कर कर, और इसके बाद दोस्तों हम जाएंगे स्टेट्स ऑप्शन पर। ठीक है, चलिए मैंने क्लिक किया स्टेट्स ऑप्शन पर। इसके बाद आप अपना स्टेट अपना प्रदेश सेलेक्ट कर लेंगे। मैंने ये मध्य प्रदेश सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपके इधर लेफ्ट साइड में ज़िले जाएंगे, आप अपना जो ज़िला है डिस्ट्रिक्ट वो सेलेक्ट कर लें। उसके बाद दोस्तों आपको आज जिस ग्राम पंचायत जिस ब्लॉक में आपकी ग्राम पंचायत है वो ब्लॉक सेलेक्ट कर लेंगे, और ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप जिस ग्राम पंचायत के निवासी हैं आप वो पंचायत सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद दोस्तों ये देखिए यह स्क्रीन आ जाएगी। इसके बाद आपको सीधे यहाँ से ये वाले ऑप्शन पर आना है, रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन रजिस्टर। ठीक है, चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आ जाएगा पंजीकृत आवेदन पुस्तिका। ठीक है दोस्तों, जैसे राज्य लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ ब्लॉक लिखा हुआ आ रहा है, पंचायत, तो आपकी जो पंचायत रहेगी वो यहाँ शो होने लगेगी दोस्तों। और इसके बाद क्या होगा, यहाँ पहला सीरियल नंबर आएगा हेड ऑफ हाउस होल्ड। तो दोस्तों आप इसमें अपने सभी के नाम देख सकते हैं। लगभग दोस्तों सभी ग्राम में सभी परिवारों के जॉब कार्ड बनाए गए थे। ठीक है, बाद में यह हुआ था कि जो लोग जॉब कार्ड के अंतर्गत जॉब मतलब मजदूरी नहीं कर रहे थे उनके नाम डिलीट कर दिए गए थे, मतलब एक्टिव नहीं थे इसलिए डिलीट कर दिए गए थे। तो आप यदि अब काम करना चाहते हैं और अपना जॉब कार्ड नंबर पता कर कर आवेदन करना चाहते हैं तो आप ये प्रोसेस से कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए इसमें, जैसे मान लीजिए सोलह चौवालीस जनसंख्या तो पूरे लोगों की लगभग बने हुए हैं। ठीक है, तो इसमें दोस्तों सभी देख सकते हैं, हम हमारा नाम सर्च कर सकते हैं। मैं इसको दिखा देता हूँ कि आप किस तरह से अपना नाम देखेंगे। जैसे ये नाम दिख रहा है आपको, हाउस होल्ड का नाम दिख रहा है, आपकी कास्ट दिखेगी यहाँ पर। ठीक है, यहाँ आप कितने एप्लीकेंट हैं, घर में कितने सदस्यों का बना हुआ है वो यहाँ दिखेगा। ठीक है, जो जो एप्लीकेंट है उनके पिता का नाम दिखेगा, जेंडर दिखेगा, एज दिखेगी। अब दोस्तों ये देखिए, ये लिखा है date of receipt of application request for registration, तो ये एक चार दो हज़ार सात को ऐसे रजिस्टर हुए थे। अब ये यहाँ पर है दोस्तों जॉब कार्ड नंबर, ये देखिए ये पूरा जॉब कार्ड नंबर है, ये यहाँ तक जो है जॉब कार्ड नंबर है और नीचे जो है वो डेट है, किस दिन इशू हुआ था। तो ये दोस्तों इस तरह से आप जॉब कार्ड नंबर आप, आपकी पंचायत का आप अपना देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों ये रीज़न जो लिखा है ना, तो ये जैसे डिलीटेड लिखा है, मतलब अभी आपका कार्ड जो है वो एक्टिव नहीं है, जॉब कार्ड एक्टिव नहीं है। तो आप इस जॉब कार्ड को आ, का आ, आवेदन में उल्लेख कर कर आप आवेदन कर सकते हैं, तो आपका जॉब कार्ड रिन्यू हो जाएगा और फिर आप काम की मांग कर सकते हैं और मजदूरी कर कर मजदूरी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आपको आप अपना नाम ढूंढ लीजिए और यदि यहाँ डिलीटेड लिखा है तो आप फिर से आवेदन कर सकते हैं इस जॉब कार्ड को देखते हुए। आपका जो जॉब कार्ड यहाँ लिखा रहेगा इस नंबर को आप देखते हुए फिर से आवेदन कर दें तो आपका जॉब कार्ड रिन्यू हो जाएगा और आपको रोजगार मिलने लगेगा। ठीक है दोस्तों, तो इसी तरह से मैं आपको और भी नई नई चीज़ें अपडेट कर जो भी होती हैं बताते रहूँगा। आप इसके लिए मेरे साथ बने जरूर रहिए। आपको पता ही है मेरी यूट्यूब चैनल online panchayat है और दोस्तों आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो और प्रत्येक नए अपडेट की जानकारी प्राप्त होती रहे। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।